अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर, that is Mrs Dalloway, जिसको लिखने वाली हैं Virginia Woolf. जैसे कि आप सब जानते हैं, हम जब भी कोई लेक्चर डिस्कस करते हैं तो हम लोग नोवेल हो या फिर ड्रामा हो, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट पार्ट जो हमारा इंट्रोडक्टरी होता है एंड सेकंड पार्ट हमारा जो होता है वो समरी को क्रिटिकली डिस्कस, डिस्कस कर रहा होता है, डील कर रहा होता है। तो इस पार्ट के अंदर हम जो हमारा फर्स्ट पार्ट है Mrs Dalloway का इंट्रोडक्शन कवर करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे राइटर कौन थी, कहाँ से बिलोंग करती थी, इनका राइटिंग स्टाइल कैसा था, इनके इंपॉर्टेंट थीम्स कौन से हैं। एंड then हम डिस्कस करेंगे जो टेक्निक है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की, वो टेक्निक क्या है, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है और राइटर उस टेक्निक को कहाँ कहाँ यूज़ करती हैं और क्यों यूज़ करती हैं। ठीक है, देन हम बात करेंगे Mrs Dalloway कि राइटर ने ये नॉवल जो था कब लिखा, इसके की फैक्ट्स क्या हैं, इसमें कौन से टेंस यूज़ किए गए हैं, इसमें करेक्टर्स कौन से हैं, उन करेक्टर्स का क्या रोल है, एंड then important themes कौन से हैं इस नॉवल के अंदर। तो ये हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर होगा जो इन टॉपिक्स को कवर करेगा। एंड then next lecture जो होगा हमारा वो समरी के ऊपर होगा, जिसमें हम क्रिटिकली इसकी समरी को कवर करेंगे। एनी हाउ आज का लेक्चर करते हैं हम शुरू। पहले बात करते हैं हमारी राइटर Virginia Woolf के ऊपर। Virginia Woolf कौन थी? बेसिकली Virginia Woolf एक इंग्लिश राइटर थी जिनका नाम पूरा था, पूरा नेम एडलाइन Virginia Woolf. ठीक है, ये इनका फुल नेम था और ये English writer, novelist, essayist, biographer और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एक फेमिनिस्ट थी। फेमिनिस्ट कौन होता है? The one who speaks for the right of women, जो औरतों के राइट के बारे में बात करता है। तो in the theory of feminism, जब फेमिनिज्म की बात की जाए, फेमिनिज्म की थ्योरी कौन सी है कि जो मेल और फीमेल इक्वल की बात करें या फिर फीमेल राइट की बात करें, उस थ्योरी के अंदर Virginia Woolf का नेम बहुत ही डोमिनेंट नेम है, क्योंकि इनका एक ऐसे था, ऐसे का नाम है a room of one's own, जो इन्होंने 1929 में लिखा था। 1929 में पब्लिश हुआ था ये ऐसे। इस ऐसे में इन्होंने फीमेल राइट्स की बात की थी और ये जो a room of one's own था ये फेमिनिज्म के अंदर एक सेंट्रल करेक्टर, सेंट्रल करेक्टरिस्टिक्स रखता है, एक सेंट्रल इम्पोर्टेंस रखता है। इवन कि जो रिस्पेक्टेड नोवेल हमने डिस्कस करना है Mrs Dalloway, इसमें भी हम लोगों को जगह जगह फेमिनिज्म नज़र आएगा। इवन कि इसका title itself is about feminism, feministic title है। कैसे हम डिस्कस करेंगे उसको जब बात हमने टाइटल की सिग्निफिकेंस की करनी है उस टाइम पे। एनी how ये एक प्रोलिफिक राइटर थी। Prolific writer means the one who writes a lot, कि जो बहुत ज़्यादा लिखता है, अनथक राइटर, थकता नहीं है लिखते लिखते, काफ़ी ज़्यादा लिटरेरी वर्क्स प्रोड्यूस करता है।
ये एक मॉडर्निस्ट थी। मॉडर्निस्ट क्यों थी? बिकॉज़ इन्होंने अपनी राइटिंग के अंदर एक new kind of style introduce करवाया था। वो था ऐसा स्टाइल जिसके अंदर पॉइंट ऑफ व्यू शिफ्ट होता था इनसाइड द कैरेक्टर्स माइंड, और उसके बाद किस तरह होता था ये फ्लैशबैक्स की फॉर्म में या इंप्रेशंस की फॉर्म में या एसोसिएशंस की फॉर्म में। In other word stream of consciousness, यानी कि क्या होता था, एक करेक्टर बैठा हुआ है, करेक्टर बैठ के सोच रहा है और सोचते सोचते क्या कर रहा है, आगे पीछे आगे पीछे अपनी स्टोरीज को शिफ्ट कर रहा है। मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं ही बैठी हुई हूँ और आप मुझे पढ़ा रहे हो, मैं बैठी हुई हूँ, मैं क्लास में हूँ, मैं क्लास में मेंटली प्रेजेंट नहीं हूँ, फिजिकली मैं प्रेजेंट हूँ क्लास के अंदर, टीचर मुझे कुछ और पढ़ा रहा है, यानी कि आप मुझे कुछ और पढ़ा रहे हो और मैं कहाँ पहुँची हूँ, अपने घर पहुँची हूँ कि हाँ मैंने सुबह नाश्ता किया था कि नहीं किया था, अच्छा मैंने नाश्ता तो कर लिया था, तो क्या मैंने अपने भाई को नाश्ता करवा दिया था, हाँ इस टाइम मेरा भाई क्या कर रहा होगा, चलो मेरा भाई तो अपने काम पे चला गया है, अच्छा यानी कि क्या है ये मत-, मतलब क्लास में बैठी हूँ फिर भी क्लास में मैं मेंटली प्रेजेंट नहीं हूँ, that is known as stream of consciousness, कि स्ट्रीम ऑफ थॉट, दिमाग में जो सोचें चलती रहती हैं चलती रहती हैं उनको। तो इसी टेक्निक को यूज़ करते हुए राइटर ने अपने नॉवेल्स लिखे, यानी कि जो हमने रिस्पेक्टिव वर्क पढ़ना Mrs Dalloway, हम देखते हैं इसमें कभी Mrs Dalloway है वो अपनी मेमोरीज में चले गई हैं, कभी पीटर नाम का कैरेक्टर होगा वो अपनी मेमोरीज में चला जाएगा, कभी इसके अंदर जो मिस्टर डैलोवे हैं रिचर्ड डैलोवे, कभी वो अपनी मेमोरीज में जाएंगे। तो मतलब थ्रू एंड थ्रू सारा नॉवल जो है वो मेमोरीज की फॉर्म में लिखा गया हुआ है, ठीक है। ऐसे ही टू दी लाइट हाउस, वो भी मेमोरीज की फॉर्म में लिखा गया हुआ है। मतलब जितने भी वर्क्स प्रोड्यूस किए हैं इस राइटर ने, इन्होंने मेमोरीज को या इंप्रेशंस या आइडियाज़ को आपस में लिंक करते हुए लिखा है, ठीक हो गया। और वो आइडियाज़ कहाँ पे है, करेक्टर के माइंड के अंदर। तो ये इनका स्टाइल था। इस न्यू काइंड ऑफ स्टाइल को यूज़ करने की बेस पे, इस साइकोलॉजिकल स्टाइल को यूज़ करने की बेस पे स-, क्या कहा गया इसको, मॉडर्निस्ट कहा गया। साइकोलॉजिकल स्टाइल मैंने क्यों वर्ड यूज़ किया, ऑब्वियसली माइंड से रेलेवेंट है, साइकी के साथ खेल रहे हैं, तो क्या हुआ, साइकोलॉजिकल स्टाइल तो हो गया ना, ठीक हो गया। तो इसीलिए क्योंकि इन्होंने स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को अपनी राइटिंग में यूज़ किया, इनको पायनियर भी कहा जाता है। पायनियर मतलब सबसे पहले यूज़ करने वाला। इस स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की टर्म को इंट्रोड्यूस कराने वाले कौन थे, विलियम जेम्स। अक्सर लोग ये ब्लंडर मारते हैं, जेम्स जॉयस लिखाते हैं नेम, तो विलियम जेम्स थे जिन्होंने स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की टर्म को कॉइंड किया था। लेकिन इनके जो पायनियर थे, जो पहले यूज़ करने वाले थे, वो sir James Joyce and Virginia Woolf थे, ठीक है, ये दो नेम्स थे। Any how stream of consciousness होता है कि आपको एक क्लियर हो चुका होगा कि स्ट्रीम ऑफ थॉट जो कि इंसान के दिमाग में चलती है, स्ट्रीम कहते हैं नदी को, नदी क्या करती है, बहती है, ठीक है, चली जाती है, चली जाती है, चली जाती है, नदी चलती है ना, और कैसे चलती है, रैंडम नहीं चलती है, क्या बेतरतीब, कभी कहीं जा रही है, कभी कहीं जा रही है। मतलब फॉर एग्जांपल ये मैंने स्क्रीन पे एक बना दी लेक, ये लेक हो गई, अब लेक क्या है, इसको यहाँ रास्ता दो यहाँ जा रही है, कभी यहाँ जा रही है, कभी यहाँ जा रही है। समंदर का पानी सीधा नहीं जाता, इधर उधर इधर उधर बहता रहता है, ठीक है, ऐसे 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 करते करते। तो ये क्या है, जो यहाँ यहाँ जा रही है ना, ये हमारी सोच है, और ये जो लेक है ये हमारा दिमाग है। और जो सोचें हमारी इधर उधर बहती रहती है ना, वो क्या हो गई, हमारी स्ट्रीम हो गई कॉन्शियसनेस की, हमारी सोचों की, ठीक है। तो राइटर ने इन्हीं सोचों को अपनी राइटिंग के अंदर यूज़ किया है, जिसकी बेस पे ये ट्वेंटी सेंचुरी के ऑथर्स के अंदर इंपॉर्टेंट नेम रखती है और ये पायनियर थी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की। ये आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा। लिखना कब शुरू किया? इनके फादर थे, इनके फादर ने इनको इनकरेज किया। इनके फादर के इनकरेज करने की बेस पे she started writing in 1900। I guess मैं आपको बर्थ का बता चुकी हूँ, नहीं बताया फिर भी दोबारा बता दूँ ताकि आपको याद रहे। एमसीक्यूज़ में आता है, राइटर्स की बर्थ का पूछते हैं। तो कब पैदा हुई? 25 जनवरी 1882 को ये यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके लंदन में पैदा हुई और 28 मार्च 1941 को ये लुइस यूनाइटेड किंगडम में इनकी डेथ हुई थी। अच्छा, अब हम बात करते हैं इनके इम्पोर्टेंट वर्क्स की। राइटर का जो राइटिंग स्टाइल है वो आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। और इनको मॉडर्निस्ट नॉवलिस्ट, मॉडर्न नॉवलिस्ट क्यों कह-, कहते हैं, ये भी आपको पॉइंट समझ आ चुका होगा। फेमिनिस्ट क्यों है वो आपको ये नॉवल पढ़ते पढ़ते समझ लग जाएगा कि फेमिनिस्ट क्यों है। अच्छा, अब हम बात करते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स की। इनके जो इम्पोर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है वो है द वॉयज आउट, जो कि इनका सबसे पहला वर्क था, 1915 में इन्होंने पब्लिश करवाया था। Mrs Dalloway जो हमने भी पढ़ना है, 1929 में पब्लिश हुआ था, 25 में सॉरी। फिर टू दी लाइट हाउस, ये हम पढ़ चुके हुए हैं, इसका लेक्चर अगर आप सुनना चाहें तो आपको मेरे चैनल पर मिल ही जाएगा, ठीक है, मतलब मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी आपकी आसानी के लिए। Anyhow to the lighthouse ये 1927 में पब्लिश हुआ था। फिर उसके बाद ओरलैंडो ये 1928 में पब्लिश हुआ था। ये इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है। इसके अलावा इनका the waves, the years, between the acts, ये भी इनके नॉवेल्स हैं। लेकिन हमने कुछ इंपॉर्टेंट जो वर्क्स हैं उनका यहाँ पे नेम लिखे हुए हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट ऐसे जो फेमिनिज्म की बेस बना, जो फेमिनिज्म के अंदर सेंट्रल रोल प्ले करता है, वो इनका ऐसे है a rooms of one's, a room of one's own, ठीक है, जो कि 1921 में पब्लिश हुआ था। ये इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट ऐसे है, ये इनका नॉन फिक्शन वर्क है। ये वर्क आपने लाजमी याद रखना क्योंकि ये अक्सर बल्कि मोस्टली आता ही ये क्वेश्चन है। इसके अलावा इन्होंने शॉर्ट स्टोरीज भी लिखी थी, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब राइटर के जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स थे वो कवर। अब हम बात करते हैं राइटर की राइटिंग के थीम्स के, कि इनके थीम्स कौन से हैं। इनके राइटिंग में हम लोगों को जब हम पढ़ते हैं ambition, success, failure, reality versus illusion, वॉर, वॉर तो डोमिनेंट थीम नज़र आएगा हम लोगों को, रिस्पेक्टिव वॉर जो हमने डिस्कस करना है Mrs Dalloway इसके अंदर भी, कि वॉर जो है वो कैसे साइकोलॉजी के अंदर रोल प्ले कर रहा है, इंसान की साइकी के साथ क्या गेम खेल रही है, जंग किस तरह डिस्टर्ब कर देती है। तो ये चीज़ हम देखेंगे तो वॉर डोमिनेंट थीम है इनकी हर राइटिंग में भी। टू दी लाइट हाउस में भी वॉर का सीन दिखाया जाएगा। फेमिनिज्म सबसे इम्पॉर्टेंट थीम, टाइटल जो है इनके मोस्टली नॉवेल्स के वो भी रिफ्लेक्ट करते हैं, जैसे कि Mrs Dalloway है वो भी एक फेमिनिस्टिक टाइटल है। किस तरह से हम डिस्कस करेंगे जब टाइटल की सिग्निफिकेंस पर बात करेंगे हम। फेमिनिज्म इंपॉर्टेंट थीम है। कम्युनिटी, कम्युनिटी जो है ये दिखाते हैं अपनी राइटिंग के अंदर, दिखाती है नॉवलिस्ट कि कम्युनिटी किस तरह रोल प्ले करती है सोसाइटी के अंदर, जो एक इंडिविजुअल है वो कम्युनिटी में किस तरह से एक्ट करता है और कम्युनिटी इंडिविजुअल को बिल्ड करने के लिए क्या एक्ट करती है और फिर किस तरह से वो कम्युनिटी से फ्री भी होना चाहता है, एस्केप चाहता है। आइसोलेशन इंपॉर्टेंट है। American dream, horrors of war, horrors of war जो है ये लिंक्ड है वॉर के साथ ही, ये लिंक्ड है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस के साथ भी, ये लिंक्ड है डेथ के साथ भी, ठीक है। एम्बिवेलेंस, एम्बिवेलेंस कहते हैं दो फीलिंग्स जब आपको सेम टाइम पे आए, यानी कि लव हेट इकट्ठी फीलिंग्स आ गई, लाइक डिसलाइक इकट्ठी फीलिंग आ गई, तो दो फीलिंग्स जो सेम टाइम पे आपको सेम पर्सन से हो, that one is ambivalence. Depend नहीं करता, मतलब it depends upon your choice. जैसा कि सेम टाइम पे हम लाइक इंग्लिश की बात की जाए तो सम टाइम बुरा भी कह रहे होते हैं और सेम टाइम पे हम उसको अडोर भी कर रहे होते हैं, एडमायर भी कर रहे होते हैं। Dream of Tipu Sultan, Tipu Sultan against the Britishers के, but on the other hand क्या कर रहा था वो, कहता था कि ब्रिटिशर्स ने एक डिवाइस बनाई है जो है थर्मामीटर, तो वो डिवाइस लेके आना, मुझे वो चीज़ बड़ी अच्छी लगी है। क्यों? ये क्या हुआ, ये एम्बिवेलेंट एक्ट हुआ उसका कि एक तरफ वो नफरत भी कर रहा है, दूसरी तरफ वो उनकी चीज़ों बनाई चीज़ों को लाइक भी कर रहा है। तो ये एम्बिवेलेंस का थीम हम लोगों को इस जो हम लोगों ने नॉवल डिस्कस करना है उसमें भी नज़र आएगा, जब ये पीटर के साथ Mrs Dalloway की बात की जाएगी उस लिहाज से। एनी how ये जो थीम्स हैं ये Virginia Woolf की ओवरऑल जितने भी नॉन फिक्शन, जितने भी फिक्शन, जितने भी इसके मतलब नॉवल, शॉर्ट स्टोरीज प्रोड्यूस किए हैं इन्होंने, उनके अंदर हम लोगों को नजर आता है। मैंने जनरली सबको इकट्ठा करके कंबाइन करके लिख दिया है। तो यहाँ पे हमारा राइटर का हुआ इंट्रोडक्शन कंप्लीट। I hope कि आपको राइटर क्लियर हो चुका होगा। अब चलते हैं हम आगे बात करते हैं की फैक्ट्स, की फैक्ट्स की। अच्छा, की फैक्ट्स, नॉवल का फुल टाइटल Mrs Dalloway. जो ऑथर ने, जो ऑथर है इसकी वो है Virginia Woolf. Type of work novel है। जानरा इसका मॉडर्निस्ट, फैमिलिस्ट, फेमिनिस्ट और फॉर्मलिस्ट है। लैंग्वेज इसकी इंग्लिश है। टाइम एंड प्लेस जब लिखा गया, वुल्फ ने ये नॉवल ससेक्स ने ससेक्स के अंदर 1922 में लिखना शुरू किया था और लंदन में इन 1924 ये कंप्लीट हो गया था और 14 में 1925 को ये पब्लिश्ड हुआ था। पब्लिश जो थे वो होगार्थ प्रेस थे, जिसके अंदर जिसकी बेसिकली जो बनाने वाली थी इसके पब्लिशर्स वो वर्जीनिया खुद, साथ में लेनॉर्ड नाम के एक पर्सन थे, इन दोनों ने ये पब्लिश हाउस बनाया था इन 1917 ठीक है। तो होगार्थ पब प्रेस के अंदर ये नॉवल पब्लिश हुआ था। एंड then जो टेंस यूज़ किया गया इसके अंदर वो मोस्टली पास्ट टेंस है। पास्ट टेंस यूज़ करने की वजह क्यों क्या है? वजह ये है कि जब आप stream of consciousness technique use कर रहे होते हो तो मोस्टली फ्लैश बैक में होते हो, माजी में होते हो, तो माजी की नरेशन मोस्टली पास्ट टेंस के अंदर होती है। दैट इज़ वाई जो इसके अंदर टेंस यूज़ हुआ है वो पास्ट है, जिसमें वो अपनी मेमोरीज़ को रिकॉल करें कि ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था। Mrs Dalloway थी, यानी जिसका नाम क्लैरिसा है, फिर पीटर है, और उसके बाद पीटर और क्लैरिसा ये इकट्ठी पार्टी अटेंड किया करते थे, वहाँ पे एक और पर्सन आ गया रिचर्ड डैलोवे, ठीक है। मतलब थ्रू एंड थ्रू ये सारी की सारी स्टोरीज जो है वो पास्ट में लिख नरेशन है इसकी, that is why tense past है। लेकिन इसमें एक ड्रीम है जो कि पीटर एक बाग में बैठ के ड्रीम देखेंगे, वो ड्रीम जो है वो प्रेजेंट टेंस के अंदर दिखाया जाएगा। सेटिंग इसकी जब ओपनिंग होती है आ डे, यानी कि एक दिन है इन मिड जून 1923। ओपनिंग की जो डेट होगी वो 1923 की डेट होगी, मिड जून समर का टाइम पीरियड होगा। लेकिन फिर स्टोरी जो है वो शिफ्ट हो जाएगी बर्टन्स के अंदर। बर्टन एक प्लेस का नेम है और वहाँ पे हम लोगों को नज़र आएगी एटीन नाइन्टीज़ की मेमोरीज, जहाँ पे क्लैरिसा 18 साल की थी तब से कि 18 अब अठा-, मतलब उस टाइम पे क्लैरिसा 18 साल की थी, तो 18 साल की मेमोरी सारी रिकॉल करेगी, तब क्या क्या होगा, क्या क्या हुआ था। ये सेटिंग दिखाई जाएगी जो कि फ्लैशबैक की फॉर्म में होगी। और अपेरेंट सेटिंग, ये पूरा नॉवल जो है वो एक दिन के अंदर ख़त्म हो रहा है, सुबह से शाम तक, शाम को पार्टी होगी और नॉवल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो वो जो एक दिन दिखाया गया वो 1923 का दिन दिखाया गया है समर के टाइम पीरियड के साथ। सेटिंग प्लेस के लिहाज से लंदन इंग्लैंड देखेंगे हम लोग। और फिर उसके बाद जो प्रोटैगोनिस्ट है, प्रोटैगोनिस्ट कहते हैं मेन कैरेक्टर को, जो स्टोरी का मेन कैरेक्टर है वो है क्लैरिसा डैलोवे। इनके साथ साथ एक और कैरेक्टर है वो भी प्रोटैगोनिस्ट हम कह सकते हैं, लेकिन मेन कैरेक्टर जो है वो क्लैरिसा डैलोवे है। इनके साथ साथ एक और कैरेक्टर हम देखेंगे वो है सेप्टिमस। सेप्टिमस, ठीक है, सेप्टी, मैं स्क्रीन पे लिख रही हूँ नेम मस, ये भी एक इंपॉर्टेंट करेक्टर है। स्टोरी जो है हम देखेंगे दो पार्ट्स में डिवाइड हुई, मतलब दो शिफ्ट्स दिखा रहे हैं। एक में हमारे पास क्लैरिसा की स्टोरी चलेगी, फिर सेप्टिमस की, फिर क्लैरिसा, फिर सेप्टिमस, यानी कि ये दो करेक्टर हैं जिनका रोल दिखाया जाएगा, जिनकी स्टोरी दिखाई जाएगी इस नॉवल के अंदर। अब हम बात करते हैं इसके टाइटल की सिग्निफिकेंस की। Mrs Dalloway, why it is not as Clarissa, why it is named as Mrs Dalloway. अब इसके पीछे ये स्टोरी है कि क्लैरिसा की फ्री will, Clarissa की चॉइस, क्लैरिसा ने खुद अपना नाम Mrs Dalloway रखवाना पसंद किया था।
क्लैरिसा एक फ्री वुमेन की तरह अपनी लाइफ गुजारना चाहती थी, ठीक है, फेमिनिस्टिक एटीट्यूड। वो नहीं चाहती थी कोई उसके ऊपर रूल करे, वो नहीं चाहती थी वो किसी के under as a pessimistic role अदा करते हुए अपनी लाइफ को गुजारे। वो नहीं चाहती थी कि वो पैसिव लाइफ गुजारे। She wants to dominate, वो डोमिनेट होना चाहती थी, वो अपनी लाइफ अपनी मर्ज़ी के साथ गुजारना चाहती थी। और उसका ये सोचना था कि अगर उसकी शादी सर रिचर्ड Dalloway से होती है तो वो उसको ये फ्रीडम देंगे और वो अपनी लाइफ हैप्पीली अपनी मर्ज़ी से गुजार लेगी। और इसी के साथ साथ इसकी जो चॉइस थी मिस्टर Dalloway के साथ शादी करने की, और ये शादी करने की चॉइस क्यों थी? नंबर वन इंडिपेंडेंस जो कि मेन थी, और दूसरा सोशल स्टेटस सोसाइटी के अंदर इसका मेंटेन रहे। लेकिन हुआ क्या, आफ्टर मैरिज जो इसकी इंडिपेंडेंस थी वो इससे दूर हो गई। ये जैसे लाइफ स्पेंड करना चाहती थी वैसी नहीं कर पाई। तो इसीलिए टाइटल जो है वो यहाँ पे Mrs Dalloway रखा गया, सिवाय इसके अपने रियल नेम यूज़ करने के, क्योंकि क्लैरिसा अपने फेट की रिस्पॉन्सिबल खुद थी। पीटर था एक पर्सन जो क्लैरिसा को लाइक करता था, बट वो साथ साथ इंस्ट्रक्ट करता था कि ऐसा करो वैसा करो, ये है वो है। तो ये कहती थी कि तुम मुझ पर डोमिनेट होने की कोशिश करते हो, ठीक है। तो ये किसी भी किस्म की किसी भी पर्सन की डोमिनेंस अपने ऊपर नहीं चाहती थी। That is why he choose Richard, but on the other hand जैसा ये लाइफ अपना गुजारना चाहती थी वैसा नहीं हुआ, ठीक है। तो टाइटल जो है वो एम्फसाइज कर रहा है, सिंबलाइज कर रहा है, रिफ्लेक्ट कर रहा है कि ये जो इंडिपेंडेंस चाहती थी अपनी लाइफ के अंदर, लेकिन वो जो इंडिपेंडेंस थी इसको नहीं मिली। और ये इंडिपेंडेंस, ये जो फ्री will थी, इसने अपनी चॉइस से अपना नाम क्लैरिसा से Mrs Dalloway करवाया था। तो टाइटल की सिग्निफिकेंस आपको क्लियर हो चुकी होगी। फिर हम बात करते हैं स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को। हम इसके ऊपर ऑलरेडी डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं, तो इसलिए अभी जस्ट ओवरव्यू दे देती हूँ कि ये क्या है। जब हमने Virginia Woolf की बात की तो मैंने आपको बता दिया ये क्या होता है, इसके पीछे बिहाइंड द सीन पर्पस क्या है। तो अभी हम थोरली इसको डिस्कस कर लेते हैं कि स्ट्रीम किसे कहते हैं, नदी को। नदी किसकी, थॉट्स की। थॉट्स कहाँ पे है, हमारे कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस कहाँ पे, हमारे ब्रेन के साथ लिंक्ड है, हमारे माइंड के अंदर। अब हमारे माइंड में क्या चलता है, सोच। सोच जब चलती है तो हम क्या हो जाते हैं, हम लोग मेंटली प्रेजेंट नहीं रहते, फिज़िकली हम प्रेजेंट होते हैं। और जब हम मेंटली प्रेजेंट नहीं रहते तो हम क्या करते हैं, हम लोग एक नई दुनिया मतलब फ्लैशबैक्स में जा रहे होते हैं। फ्लैशबैक मतलब माजी की यादों को रिकॉल करना।
फॉरवर्ड मतलब आगे जाना कि आगे क्या होगा, फ्यूचर के बारे में सोच रहे होते हैं। और जब ये सब कुछ सोचते सोचते हम लिख रहे होते हैं ना, मतलब फॉर एग्जांपल मैं मैं एक पोएम शॉर्ट स्टोरी लिखने जा रही हूँ, मेरे हाथ में पेन है, मेरे हाथ में आगे कॉपी पड़ी है, मैं अपने पेन को अपने पेजेस के ऊपर चला रही हूँ। चलाते हुए क्या हुआ, मैं सोचने लग पड़ी हूँ और जो मैं सोच रही हूँ मैं उसको भी लिखना शुरू कर दिया। तो वो क्या हो गया, मैंने अपने सोचों को पेपर के ऊपर डालना शुरू कर दिया, तो ये क्या हो गया, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस। ठीक है, तो ये टेक्निक किसने इंट्रोड्यूस करवाई, मतलब you coin किसने टर्म की, विलियम जेम्स ने। पायनियर कौन है, Virginia Woolf और साथ ही साथ जेम्स जॉयस। इनके अलावा भी बहुत से राइटर्स ने यूज़ की इस टेक्निक को, लेकिन ये पायनियर थे, इसी की बेस पे इनको मॉडर्निस्ट कहा जाता है। तो टर्म आपको हो गई होगी क्लियर। अब हम बात करते हैं करेक्टर्स की। Mrs Dalloway, जिनका नाम है क्लैरिसा। Mrs Dalloway को पार्टीज़ करना बहुत पसंद है। ये एक काइंड हार्टेड हम्बल लेडी दिखाई गई हैं और नॉवल की ओपनिंग भी इन्हीं के नेम से, इन्हीं के डायलॉग से होती है। इनके इंटरनल लाइफ और एक्सटर्नल लाइफ के साथ कॉन्स्टेंटली हम लोगों को एक बैटल नज़र आती है, एक जंग नज़र आती है और ये स्ट्रगल कर रही होती हैं अपनी इंटरनल प्लस एक्सटर्नल लाइफ को, इंटरनल प्लस एक्सटर्नल वर्ल्ड को बैलेंस करने के लिए। प्रोटैगोनिस्ट है ये इस नॉवल की जिसको हमने डिस्कस करना है। थ्रू एंड थ्रू कॉन्स्टेंटली इनका एक ही क्वेश्चन होता है, she is trying to find out the meaning of life, कि लाइफ क्या है। ये जो सरफेस मीनिंग है ना, मतलब सरफेस ऊपर का जो मीनिंग है, ऊपरी लेवल पर ये पार्टीज़ करती हैं, लोगों से कम्युनिकेशन करना चाहती हैं, लेकिन साथ साथ she wants to live in isolation, solitudeness को पसंद करती हैं, ये अलग रहना पसंद करती हैं। क्या क्या कर रही हैं ये, बेसिकली लेवल करने की, बैलेंस करने की कोशिश करती है अपनी लाइफ को, लेकिन on the other hand through and through मैंने आपको बताया कि ये लाइफ का जो डीपर मीनिंग है उसकी सर्च के अंदर है। She is yearning for privacy on the other hand, ठीक है, एक तरफ क्या कर रही हैं, पार्टी कर रही हैं, लोगों को बुला रही हैं, कम्युनिकेशन करना चाहती हैं, मिलना जुलना चाहती हैं, लेकिन साथ ही साथ क्या है, एम्बिवेलेंट एक्ट, प्राइवेसी चाहती हैं, अकेला रहना चाहती हैं, वहाँ पे लोगों से बात नहीं करना चाह रही, लोगों से बात करते करते दूर भी होना चाह रही हैं उनसे। जहाँ पे वो welcome कर रही हैं एक तरफ, वहाँ पे उनको ऑन द अदर हैंड साथ साथ इरिटेशन भी होने लग पड़ती है। वो स्टोरी जो है वो मेनली इनके मेमोरीज़ पे बेस कर रही है। ये अगेन एंड अगेन रिकॉल करती हैं अपने पास्ट को, अपनी मेमोरीज़ को। आगे है नेक्स्ट करेक्टर पीटर का। पीटर जो है ये बेसिकली जब Mrs Dalloway was young lady, अठारह साल की थी तब उनका फ्रेंड था। पीटर एक मेल करेक्टर है इसके अंदर और Mrs Dalloway को यानी कि क्लैरिसा को बहुत ज़्यादा पसंद करता था। इनका फुल नेम पीटर वेल्श है। ये क्लोज फ्रेंड थे क्लैरिसा के।
और हर हर चीज़ में उनको पॉइंट आउट करते थे मतलब आपने ये नहीं करना, आपने वैसे नहीं करना, आप मेरे साथ रहो। क्लैरिसा को हर चीज़ में पॉइंट आउट करते थे। क्लैरिसा ने, इन्होंने क्लैरिसा को प्रपोज भी किया, क्लैरिसा ने इनका मैरिज प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया। किस बेस पे? इसी बेस पे कि she does not want anyone to rule her, to instruct her.
Anyhow later हम ऑन हम देखते हैं कि जो पीटर है वो इंडिया चला जाता है और ये लंदन तकरीबन पाँच साल तक लंदन में नहीं होता, पाँच साल बाद लंदन आता है। और इसके अलावा इसकी एक हैबिट है, वो क्या है, पॉकेट नाइफ से खेलने की। He love to you he love to play with pocket knife.
Emotional character है जो कि easily in front of anyone रो पड़ता है। और प्रेजेंटली जब हम देखते हैं नॉवल के अंदर तो he is in love with a married woman जो कि इंडिया में होती है, उसका नाम है डेजी। और लाइफ में जो कुछ भी होता है ये उसके बारे में बड़ा क्रिटिकली सोचता है। एनी हाउ नेक्स्ट है सैली सेटन। ये एक क्लोज फ्रेंड है क्लैरिसा की और पीटर की इनके यूथ के अंदर। सैली सेटन जो है ये एक वाइल्ड, एक इस किस्म की लड़की है जो कि सिगार को स्मोक करती है और कुछ भी ओपनली कह देती है। और जो प्रेजेंट टाइम है सैली रहती है मैनचेस्टर के अंदर और तकरीबन पांच लड़कों से इसकी शादी हुई है। इसका मैरिड नेम जो है वो लेडी रूस्टर है, ठीक है, लेडी रूस्टर। और ये और क्लैरिसा अपने टीन एज में एक दूसरे से फिज़िकली भी अट्रैक्टेड थे। देन है रिचर्ड Dalloway. रिचर्ड Dalloway जो है ये क्लैरिसा के हस्बैंड हैं। ये एक बेसिकली कंजर्वेटिव गवर्नमेंट के मेंबर हैं, पार्लियामेंट के मेंबर हैं। ये बेसिकली जो इंग्लिश मिलिट्री फैमिली है उनके बारे में एक हिस्ट्री लिखना चाहते हैं। ये एक स्पोर्ट्समैन है, कंट्री में रहना पसंद करते हैं, एक लविंग फादर और लविंग हस्बैंड है। अपनी जो सारी डिवोशन है वो सोशल रिफॉर्म की तरफ लगा देते हैं ये, और ये इंग्लिश ट्रेडिशन को काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं। इसके अलावा राइटर ने इस नॉवल के अंदर लव ट्रायंगल दिखाया है जिसमें हमारे पास क्लैरिसा, पीटर और रिचर्ड का आ जाता है। और क्लैरिसा की शादी होती है रिचर्ड के साथ, जबकि इनवर्डली क्लैरिसा पसंद करती है पीटर को, लेकिन क्लैरिसा शादी रिचर्ड से इसलिए करती है क्योंकि she wants to live a life which is free of boundaries, shackles, किसी भी तरह की रुकावट ना आए इसकी ज़िंदगी के अंदर, इंडिपेंडेंट वुमेन की तरह अपनी लाइफ गुजारे। और वो सोचती थी कि अगर वो शादी इससे कर लेती है पीटर के साथ तो इसकी ज़िंदगी जो है वो फ्रीली स्पेंड नहीं कर पाएगी, अपनी ज़िंदगी को खुशी खुशी नहीं गुजार पाएगी। बट अपनी मैरिटल लाइफ के अंदर भी she is happy and also she missed her past, अपना पास्ट भी बहुत ज़्यादा याद करती है। एम्बिवेलेंट करेक्टर है, कन्फ्लिक्ट दिखाया गया है। एलिजाबेथ Mrs Dalloway की बेटी है। सेप्टिमस अनदर इंपॉर्टेंट करेक्टर जिसका मैंने आपको बताया, ये एक वेटरनन था, वेटरियन था।
वर्ल्ड वॉर वन के अंदर, वर्ल्ड वॉर वन के अंदर और उसके बाद एक डिज़ीज़ जो कि शेल शॉक जिसका नाम है, ये उससे सफ़र कर रहा है, मेंटल इलनेस पे है, ठीक है। अब मेंटल इलनेस क्यों हुई, शेल शॉक नाम की डिज़ीज़ क्यों हुई, इसको फेस करना पड़ी। अब जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुई तो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के अंदर इसका एक बेस्टेस्ट फ्रेंड, एक बेस्ट फ्रेंड, क्लोजेस्ट फ्रेंड जिसका नाम इवान था, ई वी ए एन, वो इसके साथ बैटल के अंदर यानी कि वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के अंदर फ़ाइट कर रहा था। और लेकिन फ़ाइट के दौरान क्या हुआ, ये सेप्टिमस उससे थोड़ा दूर था और इवान जो था वो ब्लास्ट में मारा गया और जब उसके ब्लास्ट में डेथ हुई तो ये उसको बचा नहीं पाया, उसकी उसको चिल्ला के उसको बुलाता रहा और जब उसकी डेथ हो गई तब से सेप्टिमस मेंटली तौर पर सिक हो गया, इसको हेलुसिनेशन होने लगी। ये भी एक साइकोलॉजिकल डिजीज़ है, मतलब जो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती वो आपको नज़र आना। तो इसको इवान हर जगह जगह नज़र आने लग पड़ा और जब भी इसको इवान नज़र आता है ये खुश हो जाता है और साथ ही उसको कहता है कि तुम आगे मत आना, आगे मत आना। क्यों कहता? क्योंकि जैसे ही इवान थोड़ा सा आगे आता वहाँ पे ब्लास्ट होता था और इवान की डेथ हो जाती। तो इन शॉर्ट इसको हेलुसिनेशन होने लग पड़ा, जगह जगह इसको इवान नज़र आने लग पड़ा। सेप्टिमस की शादी जो है वो एक इटालियन वुमेन जिसका नाम लुक्रीजिया है उससे होती है। हमें सेप्टिमस और क्लैरिसा के अंदर काफ़ी सिमिलैरिटीज़ नज़र आती हैं। तो हम कह सकते हैं राइटर ने Mrs Dalloway यानी कि क्लैरिसा और सेप्टिमस इन दोनों को डबल के तौर पे हमें हमें प्रेजेंट करके दिखाया है। और वॉर से पहले की बात की जाए तो ये एक यंग आइडियलिस्टिक एस्पायरिंग पोइट था, ये शेक्सपियर को पढ़ा करता था, पोइट्री किया करता था, लेकिन आफ्टर वॉर ये ह्यूमन नेचर को इवल कहता था, कहता ह्यूमन नेचर जो है वो इवल है। ये ह्यूमन बीइंग से नफरत करता था, उनको बीस्ट समझता था, उनको एनिमल एनिमल समझता था, क्योंकि ह्यूमन ने ही ह्यूमन को मारा था वर्ल्ड वॉर के अंदर। और वहाँ पे क्या हुआ, डिस्ट्रक्शन हुई, डिके हुआ, डेथ हुई और इसका अपना दोस्त मारा गया। और एट द एंड क्या होता है, ये अपने आप को बचाने के लिए कि डॉक्टर जो है वो इनको किसी मतलब लाइक पागल खाने के अंदर बंद ना कर दे, उस उससे अपने आप को बचाने के लिए ये एंड पे सुसाइड कमिट कर लेता है। अच्छा, फिर सलीम सर विलियम ब्रैडशॉ, ये एक डॉक्टर हैं, सा, साथ ही इनके डॉक्टर होम्स हैं। Doctor Holmes basically Holmes basically ये डॉक्टर हैं सेप्टिमस के जो उनका चेकअप कर रहे होते हैं और ये आते हैं सर विलियम ब्रैडशॉ के अंडर। और उसके बाद जब जो मिसेज होती हैं सेप्टिमस की, वो अपने हस्बैंड को ठीक करवाने के लिए उनकी तबीयत सर विलियम ब्रैडशॉ के पास लेके आती तो आगे से वो रिकमेंड करते हैं कि इनको मेंटल हॉस्पिटल में जमा करवाना पड़ेगा, एडमिट करवाना पड़ेगा और जो आपकी मिसेज हैं उनसे दूर रखना पड़ेगा, यानी कि लुक्रेजा से वो दूर रहेंगे काफ़ी देर तक। अब ये चीज़ सेप्टिमस की वाइफ को बर्दाश्त नहीं होती है। सेप्टिमस की वाइफ जो है अपने अपने हस्बैंड को बचाना चाहती है इन डॉक्टर्स से। Any how doctor home William Bird sir William Bradshaw के कहने पे डॉक्टर होम्स इनके घर जाते हैं सेप्टिमस को लेने, तब सेप्टिमस जो है वो सुसाइड कमिट कर लेता है। सर विलियम ब्रैडशॉ एक बेसिकली साइकाइट्रिस्ट होते हैं और through and through sir William जो है ये बेसिकली लस्ट रखते हैं पावर की, ये डोमिनेट होना चाहते हैं अदर अदर्स पे और ये चाहते हैं जो ये कहते हैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। डॉक्टर होम्स एक और करेक्टर है जो मैंने सर विलियम के साथ ही डिस्कस कर लिया। ये जनरल प्रैक्टिशनर थे सेप्टिमस के और डॉक्टर होम के सजेशन पे ही ये सर विलियम ब्रैडशॉ के पास आए थे। फिर हमारे पास ह्यू विटब्रेड का करेक्टर, ये क्लेरिसा के काफ़ी पुराने दोस्त हैं, इनकी शादी होती है एवलिन विटब्रेड से। ये इंग्लिश ट्रेडिशन को काफ़ी फॉलो करते हैं। ये बेसिकली लेटर लिखते हैं टाइम्स को। फिर है मिस किलमैन। मिस किलमैन ये ट्यूटर है एलिजाबेथ की। एलिजाबेथ जो है वो Mrs Dalloway की बेटी है और मिस किलमैन बिल्कुल ऑपोजिट करेक्टर दिखाया गया है क्लैरिसा के। मिस किलमैन का फुल नेम है डोरिस किलमैन। ये एलिजाबेथ को हिस्ट्री पढ़ाती हैं, ये एक जर्मन एंसेस्ट्री से बिलोंग करती हैं। जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुई थी उस टाइम पे एंटी जर्मन प्रेजुडाइज की बेस पे इनको इनकी जॉब से फायर्ड कर दिया गया था। इनकी एज राउंड अबाउट फोर्टी थी। तो यहाँ हमारे करेक्टर्स हुए कंप्लीट। अब हम बात करते हैं थीम्स के जो हमने इसके अंदर देखने हैं। वो थीम है horror of war, stream of consciousness. ये लिंक्ड है, साइकोलॉजिकल इश्यूज ये भी लिंक्ड है, ठीक है कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस इसमें सोच दिखाई गई हुई है, पास्ट बार बार किस तरह से एक तो क्लैरिसा अगेन एंड अगेन सोचती है, पीटर भी सोचता है और फिर उनकी जो थिंकिंग थी उसके अंदर स्टोरी की नरेशन की हुई है, स्टोरी हमारे आगे रिवील होती है। हॉरर ऑफ वॉर और साइकोलॉजिकल इश्यूज, ये जो सेप्टिमस है इसके अंदर करेक्टर इवांस की डेथ के बाद क्या है, वॉर से डर गया हुआ है, वॉर का जो इम्पैक्ट हुआ है वो क्या हुआ है उसके ऊपर, उसके मेंटल हेल्थ क्या हुआ है, उसको शेल शॉक फेस करना पड़ रहा है, उसको जो है साइकोलॉजिकल इश्यूज फेस करने पड़े हैं। सेम साइकोलॉजिकल इश्यूज जो है वो क्लैरिस का क्लैरिसा को भी फेस करने पड़ रहे हैं। क्लैरिसा अपनी लाइफ के अंदर सेटिस्फाइड नहीं है, वो अगेन एंड अगेन अपने पास्ट को रिकॉल करती है, ठीक है। और फिर कम्युनिकेशन वर्सेस प्राइवेसी, सेम यहाँ पे भी कन्फ्लिक्ट दिखाया गया हुआ है, एम्बिवेलेंट एटीट्यूड दिखाया गया हुआ। क्लैरिसा भी कम्युनिकेशन करना चाहती है लेकिन साथ साथ अपनी प्राइवेसी को मेंटेन रखना चाहती है, वो अकेला रहना भी पसंद करती है, आइसोलेशन में रहना भी पसंद करती है। डेथ का थीम ये भी लिंक्ड है वॉर के साथ और साइकोलॉजिकल इश्यूज़ के साथ कि जब वॉर हुई तो डेथ हुई, और डेथ जो है हम देखते हैं इसके अंदर जब सेप्टिमस कमिट करता है तो क्लैरिसा उसके ऊपर दुख नहीं करती, उसकी उस डेथ के ऊपर खुश होती है, क्योंकि ये एक कहती है एक्ट है ब्रेवनेस का। जैसे कि हेडा गैबलर, हेडा गैबलर ने जब सुना कि लोबोग ने सुसाइड कमिट कर लिया है तो उस टाइम पे हैडा गैबलर उसको अप्रिशिएट करती है उस एक्ट पे और ख़ुद भी सुसाइड कमिट कर लेती है। लेकिन यहाँ पे क्लैरिसा खुद सुसाइड कमिट नहीं करती, लेकिन उसके एक्ट पे खुश होती है कि उसने एक अच्छा एक्ट एक्ट कमिट किया था। Disillusionment with the British Empire, देखेंगे यहाँ पे कई लोग जो ब्रिटिश एम्पायर को बड़ा अप्रिशिएट करेंगे, लेकिन बाद में कुछ ही कुछ उसकी जो रियलिटी है उससे डिसइल्यूजन भी होंगे। थ्रेट ऑफ ऑपरेशन, ऑपरेशन ये भी लिंक्ड है साइकोलॉजिकल इश्यूज़ के साथ, वॉर के साथ और फेमिनिज्म के साथ। सबसे इम्पोर्टेंट ऑपरेशन की थ्रेट की बेस पे ही जो क्लैरिसा है उसने पीटर से शादी नहीं की थी और उसी ऑपरेशन से बचने के लिए क्लैरिसा ने रिचर्ड से शादी की थी। क्लैरिसा अपनी लाइफ को इंडिपेंडेंट वे में गुजारना चाहती थी। इसी तरह से मिस किलमैन जो है वो ऑप्रेस करती हैं क्लैरिसा को। मिस साथ में जो डॉक्टर विलियम है, विलियम ब्रैडशॉ, ये भी ऑप्रेस करते हैं सेप्टिमस को, जिस पे बेस पे सेप्टिमस सुसाइड कमिट कर लेता है। और मिस किलमैन और साथ में जो डॉक्टर बीच में विलियम ब्रैडशॉ है वो चाहते हैं कि हर जगह उनकी पावर हो, वो डोमिनेट करें on the others. Isolation important है, सफरिंग अगेन साइकोलॉजिकल इशू के साथ लिंक है, memory and past stream of consciousness के साथ और साइकोलॉजिकल इश्यूज के साथ लिंक्ड है। मैडनेस ये भी आउटकम है वॉर का, ये भी इशू है, लिंक्ड है साइकोलॉजिकल इश्यूज़ के साथ। ठीक है, तो ये थीम हो गए कवर हमारे। I hope कि आपको जितने भी इसके इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स थे वो क्लियर हो चुके होंगे। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में क्रिटिकली समरी को डिस्कस करते हुए। Thank you so much for watching this video. Video पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। आपका एक सिंगल शेयर हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है, हमें बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है और इसीलिए फिर जो लेक्चर्स हैं वो और बनाने का दिल भी करता है। एनी how I hope कि लेक्चर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा, आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके होंगे, कोई भी कन्फ्यूजन बाकी नहीं रही होगी। फिर भी कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं इंशाअल्लाह ताला आपको रिस्पॉन्स ज़रूर करूँगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।